आगी काश्मीर ठेके 307 अनुच्छे तुले निये छिलो केंजियो शर्कार। एबार पाक अधिक्रितो काश्मीर बिधान शबाय लाकाई बिन्दासेल घुषनाओ करेजिलो केंद्रो। भुद्बार लुक्षबाई केंजियो शराष्ट मंत्री अमेच्छाओ बोलेन जम्मुते मोड 37 असुन छिलो एखन त्याता लिष्टी आसुन होयेचे काश्मीर आगे 6 लिष्टी आसुन छिलो एखन 7 लिष्टी होयेचे आर पाकेस्थान अधिक्रितो काश्मीरे जन चोब्बिष्टी आसुन आम्रा संग्रोख कीतो रेखेची अमिच्छा जानि एचेन जम्मु काश्मीर बिधान शबाई आगे मोट आसुन छिलो एक्षु साट्टी एखन शेटा बेरे होच्छे एक्षो चोद दुटी एकी संगे तिनी जानि एचेन आगे जम्मु काश्मीर बिधान शबाई मोनुनितो शदोश्य संका छिलो दुई शेटा बेरे पाच होबे जम्मु काश्मीर आइनेर पनेरु नम्बर धारावनु जाई दुजन मोहिला के मनुनितो करें राज्जोपाल एखन अभुषो उए राज्जे लेफ्टेन गवर्णमेंट रहे छे शाह बलेन एखन तेके काश्मीर दुई बासिन दाके मनुनितो अंद्या होबे तादेर मोद्धे एक जोन होबेन मोहिला और पाकिस्तान ओधी करितो काश्मीर एजन्नो जनेक मनुनियर जन्नो शंग्रुखीतो राखा होबे डिलिमिटेशन कमिशन के इत्यास में पहली बार 9 सिटे सिडिल ट्राइब के लिए आरक्सित की गई है जमू में पहले 37 सिटे थी अब 43 हुई है कस्मीर में पहले 46 थी अब 47 हुई है पाक अक्यूपाई कस्मीर की 24 सिटे क्यूंकि वो हमारा है यह इसलिए संभव हुआ है कि 5 और 6 अगस्त को एट्यासिक बिल नरेंद्र भाई ने कैबिनेट में पारीत किया और इस सदन ने इसको परमिशन दी इसको माननेता दी और धारा 370 चली गई मनेवर इसमें से दो सिटे कास्मरी विस्तापितों के लिए होगी जो गाटी से विस्तापित हुए है और एक सिट पाक अक्यूपई जम्मू कस्मीर के विस्ताफिक व्यक्तियों के लिए नामी की जाएगी इसमें से एक महिला होना जरूरी है इस प्रकार का एक कानूनी सुधार लेकर आज मैं यहाँ पर हुआ है डिलिमिटेशन कमिशन के इत्यास में पहली बार नौ सिटे सिडियोट ट्राइब के लिए आरक्सित की गई है और पस्टि के लिए नौ सिटे और अनुसुची जाती और जन्राइब जाती के लिए भी सिटों का आरक्सिन की विश्ता करे है नई जो स्केम बनी है उसमें जम्मू में पहले 37 सिटे थी 37 सिटे थी यह भी न्याय का सवाल है जम्मू में पहले 37 सिटे थी अब 43 हुई है कस्मीर में पहले 46 थी अब 47 हुई है और पाक अक्यूपाई कस्मीर की 24 सिटे क्योंकि वो हमारा है हमने रिजव रखी है इस तरह से पहले 107 सिटे जम्मु कस्मिर विदान सबा में थी अब 114 सिटे हुए है पहले दो नॉमिनेटेड मेंबर हुआ करते थे अब पाच नॉमिनेटेड मेंबर मानेवर इसमें होंगे जम्मु कस्मिर के कानून के हिसाब से दो महिलाओं को राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है और धारा पंदर के अनुशार किया जाता है और अब इसमें कस्मिरी प्रवासियों में से दो जिसमें से एक महिला और पाक उक्यूपाई कस्मिर से एक नामानकन किया जाएगा मानेवर ये इसलिए संभव हुआ है कि 5 और 6 अगस्त को ये इत्यासिक बिल नरेंद्र भाई ने क्याबिनेट में पारीत किया और इस सदन ने इसको परमिशन दी इसको माननेता दी और धारा 370 चलिए इसी का हिस्सा था ये डी लिमिटेशन कमिशन